आप एक रिटर्नर हो लेकिन आपके पास experience certificate नहीं है। आप जीसीसी या यूरोप कंट्री से, दूसरे देश से, दूसरे कंपनी में आपने एक साल दो साल काम किया, किसी कारण से आपके पास experience certificate नहीं है, तो ऐसे में क्या करें, क्या सोल्यूशन है इसका? जब हम दोबारा क्लाइंट इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं, अप्लाई करते हैं, तो वहाँ पे experience certificate की ज़रूरत पड़ती है। इसी का कुछ एक रास्ता, एक तोड़ निकाल कर आया हूँ, एक अल्टरनेटिव क्या एक रास्ता होना चाहिए, अपने तरीके से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ और जेन्युइन है। अगर आप इसे फॉलो कर लेंगे तो इस प्रॉब्लम से बाहर आप निकल जाएंगे। जो एक टेंशन एक क्रिएट है, हमेशा आप टेंशन में दिमाग में एक चल रही कि पता नहीं सब कुछ करने के बाद लास्ट में इंटरव्यू देने के लिए जाऊंगा, इंटरव्यू पास होगा नहीं होगा क्योंकि मेरे पास experience certificate नहीं है। तो आइए शुरू करते हैं जल्दी से। उससे पहले एक मेरा नया चैनल है, वहाँ पर जाकर के आप मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वहाँ पर भी बहुत अच्छी डिजिटली करियर kaise banaye यूट्यूब पे, उसके बारे में बात होती है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर के आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पे दबाइए ताकि सारे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। दोस्तों आइए जल्दी से शुरू करते हैं। बात आज ये करते हैं experience certificate के हिसाब से। Experience certificate कोई भी कंपनी जब दो साल का आप ड्यूरेशन पूरा करते हैं तो कंपनी experience certificate देती है जब फाइनल एग्जिट आते हैं। मतलब ये कि जब भी हम फाइनल एग्जिट आते हैं तो कंपनी सब कुछ हमें देती है विथ experience certificate. लेकिन जब हम रिजाइन करते हैं या कंपनी हमें टर्मिनेट करती है, कंपनी या एम्प्लॉयर के साथ हमारा झगड़ा हो जाता है, ऐसे कंडीशन में कंपनी मैक्सिमम 99% experience certificate नहीं देती है। आपका हिसाब जो बनता है, पैसा, पासपोर्ट, टिकट दे देगी और आउट कर देगी आपको। फिर जब आप अपने कंट्री में आते हैं वहाँ प्रॉब्लम क्रिएट होता है। देखो, कंपनी कोई ना कोई पेपर दिया होगा आपको, कभी कोई वार्गा बना करके या कोई रिसिप्ट है। चलिए ऑफर लेटर को पकड़ लेते हैं। ऑफर लेटर जब भी रहेगी कंपनी की तो वहाँ पर कंपनी का एक वहाँ पर स्टाम्प रहेगा, स्टाम्प रहेगा। उस स्टाम्प को आप उसको संभाल के रखिए। कंपनी का कोशिश कीजिए कि कंपनी का एक लेटर पैड वहाँ कोई एडमिन वाले से कहीं से ले लें। अगर चलो नहीं भी लेते हैं तो जो आपका ऑफर लेटर है उसी लेटर पैड पे, यानी कि जो ऊपर का आपका हेडिंग है उसको कहीं ना कहीं, क्योंकि आप गलत कुछ नहीं कर रहे हो, आप ये फेक नहीं बोलेंगे उसको, क्योंकि आपके पास पासपोर्ट में उस कंपनी का वीज़ा लगा हुआ है। जो एंट्री और एग्जिट का जो एयरपोर्ट पे स्टाम्प है जो लगता है, वो साबित करता है कि आप इंडिया से बाहर इस कंपनी में इतना दिन रहे। तो ये फेक नहीं होता है कहीं से भी। समझना इस चीज़ को मैं क्या कर रहा हूँ। बहुत रेयर आपको वीडियो मिलेगा पूरे यूट्यूब में इस तरह की बातें समझाने वाला। हाथ पकड़ के, उंगली पकड़ के एक एक स्टेप मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। ये फिर भी आप नहीं समझेंगे तो मेरी गलती नहीं है। तो ऑफर लेटर का जो ऊपर का हेडिंग है, कंपनी का एड्रेस क्या होता है हेडिंग में, कंपनी का एड्रेस होता है, कंपनी का नाम होता है, कॉन्टैक्ट्स होता है।
उसका लाइसेंस नंबर होता है, तो ये सब चीज़ें होती है डिटेल्स, और कंपनी का लोगो होता है। ये सब सारी चीज़ें वहाँ ऑलरेडी है, वहाँ मिल गई आपकी। सेम जो है किसी दूसरे लेटर पैड पे आप बना लीजिए, टाइप करा लीजिए, कहीं से भी बना लीजिए और उसका लेमिनेशन करा लीजिए, काम में आ जाएगा आपका। अभी भी नहीं समझ में आ रहा है, जो ऑफर लेटर के ऊपर में स्टाम्प है, एक स्टाम्प बना लीजिए, या ऑनलाइन भी वो लोग मतलब, अ, डिजिटली भी स्टाम्प बना के लगा देते हैं। सारी बात मैं यूट्यूब चैनल पर नहीं बता सकता हूँ, ठीक है। जो ये सब चीज़ें हैं आप शायद समझ गए होंगे। तो ये एक बना लीजिए और चेक नहीं होता है। मैं बार बार बोल रहा हूँ, experience certificate Gulf का या, या इंडिया का Gulf में या Gulf का Gulf में चेक नहीं होता है। बहुत हाई लेवल पे हैं आप, हेल्थ से जुड़ा कोई मेडिकल डिपार्टमेंट है, डॉक्टर हैं, ठीक है ना, रिस्की जॉब है, या मेडिसिन डिपार्टमेंट में कुछ काम कर रहे हैं तो वहाँ पर हो सकता है, साइंटिस्ट हैं। लेकिन एक आम एक मिडिल क्लास आदमी जो नॉर्मल काम में जाता है उसकी कोई मतलब कि पूछने वाला नहीं है। बस आपका परफॉर्मेंस अच्छा होना चाहिए, एक बार चले गए काम खत्म। लोग इसको लेकर के अभी हाल ही में मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आए थे, नाम तो मुझे नहीं याद आ रहा है, किसी भाई ने यही पूछा था कि experience certificate नहीं है लेकिन मैं रिटर्नर हूँ, तो आपके पास ऑफर लेटर होगा, कंपनी का लोगो होगा, नहीं होगा तो नेट से निकाल लो, उस कंपनी के वेबसाइट पे चले जाइए, वहाँ से जा कर के सारे डिटेल्स ले लीजिए, एक लेटर पैड बना लीजिए। दुनिया बहुत एडवांस हो चुका है, बना करके उसका स्टाम्प भी अरबिक और इंग्लिश का स्टाम्प भी बनता है। मुंबई में, दिल्ली में, आपके स्टेट में, आपके मोहल्ले में, आपके शहर में, आप पता तो करो। ऑनलाइन वो लोग सब कुछ सारे कंटेंट्स को निकाल लेते हैं और अरबी में बना के दे देंगे कि स्टाम्प लगा लीजिए, सिग्नेचर मारो, ख़त्म करो यार, काहे को टेंशन लेके बैठे हो अननेसेसरी। तो ये सब चीज़ें हैं, ये सब छोटी-छोटी कुछ मतलब कि कॉमन सेंस की चीज़ें हैं, इसमें बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो आप experience certificate बना सकते हो बिना किसी प्रॉब्लम के, ठीक है। और ये चेक नहीं होता है और ये गलत भी नहीं है, क्योंकि आपके पासपोर्ट पे, एयरपोर्ट पे जिस दिन आप गए उस दिन स्टाम्प लगा हुआ है, जिस दिन आप उधर से आए उसका भी स्टाम्प लगा हुआ है। ये क्लियर करता है कि आप अपने देश से बाहर इस देश में कहाँ रहे, आप वीज़ा लगा हुआ है, इस कंपनी में थे, that's it. आप बना करके चिपका दीजिए, जहां भी इंटरव्यू देना है दे दीजिए। I hope आपको जवाब मिल गया होगा। सब्सक्राइब कर लो, बहुत फ़ायदा मिलेगा। करियर के रिगार्डिंग, जॉब के रिगार्डिंग हर तरह की बातें करता हूं दोस्तों। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटा बटन को ऑल पे दबाइए और मेरे नए चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है।